जय हिंद बच्चों, Apna School Online चैनल में आपका स्वागत है। आज हम करेंगे क्लास एट्थ का chapter direct and inverse variation में वर्कशीट नंबर टू। देखिए इस ये जो वर्कशीट शीट है ये Inverse Variation के ऊपर बेस्ड है। सबसे पहले समझते हैं कि Inverse Variation होता क्या है। देखिए यहाँ पे x और y दो की वैल्यूज दी गई है। अब देखिए x की वैल्यू आप देखेंगे तो थर्टी है, फिर फोर्टी है, फिर सिक्सटी है, फिर नाइन्टी है, ये बढ़ती जा रही है। लेकिन y की वैल्यू इसी के कॉरस्पॉन्डिंगली बार ट्वेल्व है, नाइन है, सिक्स है, फोर है, ये डाउन होती जा रही है। तो देखिए जब एक वैल्यू इंक्रीज़ हो और उसके कॉरस्पॉन्डिंगली दूसरी वैल्यू डिक्रीज़ हो तो उसको कहते हैं आप वेरिएशन हो रही है, लेकिन इन्वर्स में हो रही है। मान लीजिए फोर है, फोर का इन्वर्स क्या होगा, one upon four. Negative four का इन्वर्स क्या होगा, पॉजिटिव फोर, उसका उल्टा। मीन्स एक चीज़ बढ़ रही है तो दूसरी कम हो रही है, तो ये वेरिएशन हो रही है लेकिन इन्वर्स मीन्स उल्टी हो रही है। अब x की वैल्यू बढ़ रही है तो y की वैल्यू कम हो रही है, तो इसको कहते हैं केस ऑफ Inverse Variation। अब इस टेबल में देखिए, फर्स्ट में thirty multiply by twelve three sixty, forty multiply by nine three sixty, sixty into six six three sixty sixty, ninety into four three sixty. तो सभी में जो मल्टीप्लिकेशन है इनकी ये सेम है। तो डायरेक्ट तो Inverse Variation में हर एक रेशो की जो मल्टीप्लिकेशन है वो अदर रेशो के मल्टीप्लिकेशन के इक्वल होगी। तो इसमें हम फंडा के यूज़ करेंगे सम को निकालने के लिए कि ये ये रेशो है, ये थर्टी और ट्वेंटी है, इसका multiplication will be equal to the forty into nine और इसका मल्टीप्लिकेशन दोनों टर्म्स का इक्वल टू this वाली दोनों टर्म्स, और इन सिक्सटी और सिक्स का जो मल्टीप्लिकेशन होगा वो इक्वल टू होगा नाइन्टी इंटू फोर के इक्वल। इसी को बेस मान के हम इसमें क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमें फर्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, in the following table A and B vary inversely, inversely vary कर रहे हैं, फिल the missing values. अब देखिए इसमें ए की वैल्यू फाइंड करनी है हमने, तो सबसे पहले इसको ले लेंगे, तो सेवन मल्टीप्लाई बाय एट, इसका product is equal to A into four. तो ए की वैल्यू क्या होगी, ए इसके ऊपर इसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं, यहाँ पे डिवाइड हो जाएगा, seven into eight upon four, four two ज़ा एट, तो ए की वैल्यू आ गई फोर्टीन। तो साफ कर देता हूँ उसको, सेवन इंटू एट को डिवाइड कर देगा फोर, जो इससे मल्टीप्लाई कर रहा था। अब फोर टू ज़ा एट, तो सेवन टू ज़ा फोर्टीन, तो यहाँ पे वैल्यू आ गई एट की फोर्टीन। अब सेकंड वैल्यू फाइंड करेंगे यहाँ पे बी की, तो इस केस को लेंगे, तो देखिए fourteen upon four is equal to, sorry product of fourteen into four is equal to twenty eight into B, इसकी प्रोडक्ट इसके इक्वल होगी। तो अब फोर्टीन इंटू फोर में इक्वल टू बी, तो ट्वेंटी एट इससे डिवाइड हो जाएगा, फोर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी एट, टू टू ज़ा फोर, तो बी की वैल्यू आ गई यहाँ पे टू वैल्यू आ गई।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, अगेन टेबल दिया गया है, इसमें बी की वैल्यू फाइंड करनी है और फिर अगेन बी की वैल्यू फाइंड करनी है। सबसे पहले इसको इसको कंपेयर करेंगे तो सबसे पहले आपको पता ही है 2.5 multiply by eight is equal to four into B, क्योंकि ये Inverse Variation का केस है, इसमें मल्टीप्लाई करते हैं एक रेशो को is equal to multiplication of the denominator and numerator of the next ratio. तो देखिए ये इसको डेसिमल में कर लेंगे, twenty eight in five into eight upon ten is equal to four B. अब बी क्या करेगा, फोर को डिवाइड कर देगा, twenty five into eight upon ten divide four, four two ज़ा एट, टू टू को डिवाइड करें, टू टेन को डिवाइड कर देगा फाइव पे, फाइव ट्वेंटी फाइव को कर देगा फाइव पे, तो बी की वैल्यू आ गई हमारे पास फाइव। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करेंगे, बी की वैल्यू फाइंड करेंगे तो again four multiply by five is equal to point five multiply by B. अब बी क्या करेगा, इसको डिवाइड कर देगा फोर इंटू फाइव से पॉइंट फाइव को। अब देखिए जो पॉइंट है ये हटा देंगे तो four into five into ten हो जाएगा, जो ऊपर चलेगा टेन और नीचे फाइव हो गया, फाइव से फाइव कट गया। अब B is equal to forty. अब बी की वैल्यू कितनी आ गई यहाँ पे फोर्टी। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का थर्ड पार्ट है, इसमें फिर अगेन टेबल दिया है, ए की वैल्यू फाइंड करनी है, यहाँ पे बी की वैल्यू फाइंड करनी है। अगेन ये Inverse Variation का केस है, हमें पहले बता ही रखा है कि फर्स्ट वाला केस ए और ए और बी इन्वर्सली वेरी कर रहे हैं। तो देखिए सबसे पहले टेन इंटू सिक्स, जिसका multiplication is equal to this multiplication is equal to fifteen time A. तो देखिए टेन इंटू सिक्स को डिवाइड कर जाएगा फिफ्टीन, ए से जो मल्टीप्लाई हो रहा है वहाँ आके डिवाइड करेगा। अब इसको फाइव के टेबल पे फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन। अब थ्री के टेबल थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, ए की वैल्यू आ गई हमारे पास फोर। अब हम फाइंड करेंगे बी की value, again four into fifteen is equal to twelve into B. अब बी क्या करेगा, जो मल्टीप्लाई कर रहे हैं यहाँ पे इसको डिवाइड कर देगा यहाँ इस साइड। अब इसको हम थ्री फोर के टेबल पे करें, फोर वन जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व। अब थ्री के टेबल पे फिफ्टीन आता है फाइव पे, तो बी की वैल्यू आ गई हमारे पास फाइव। नेक्स्ट हमें दिया हुआ है कि science teacher asked the students of class 8 to make a project report. When 10 students work on it, the work completes in finished in 3 days. तो जब 10 स्टूडेंट्स हैं तो काम 3 डेज में होता है। How many students are required so that the work finished in 2 days. और वर्क को दो दिन में करना तो कितने स्टूडेंट्स चाहिए मान लीजिए हमें फाइंड करना है। तो देखिए जितने इस, इसको पहले देखेंगे ये डायरेक्ट है या इन्वर्स है। देखिए स्टूडेंट्स बड़े तो स्टूडेंट दस स्टूडेंट्स तीन दिन में करते हैं, अगर दिन कम कर देंगे तो देखिए स्टूडेंट्स भी ज़्यादा लगाने पड़ेंगे। किसी काम को अगर दस स्टूडेंट्स तीन दिन में करते हैं तो उसको दो दिन में करने के लिए स्टूडेंट्स की क्वांटिटी बढ़ानी पड़ेगी। तो it means एक चीज़ बढ़ रही है तो दूसरी कम हो रही है, तो ये इन्वर्स है। तो इन्वर्स में क्या होता है, इसकी मल्टीप्लिकेशन इज इक्वल टू इसकी मल्टीप्लिकेशन, तो ten into three is equal to x into two. X क्या है, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो हमने फाइंड करने हैं। तो टेन इंटू थ्री को डिवाइड कर देगा टू, टू टेन को डिवाइड कर देगा फाइव पे, एक्स की वैल्यू आ गई फिफ्टीन। तो हमें फिफ्टीन स्टूडेंट्स लगाने पड़ेंगे उसी वर्क को कंप्लीट करने के लिए टू डेज में। अब देखिए टेन स्टूडेंट्स थे, यहाँ पे फिफ्टीन स्टूडेंट्स है, स्टूडेंट्स की संख्या बढ़ रही है लेकिन काम की संख्या day number of days complete करने में इसको कम हो रहे हैं। तो एक चीज़ बढ़ रही है, दूसरी कम हो रही है, ये Inverse Variation का केस है। आगे थर्ड क्वेश्चन है, running at an average speed of forty kilometre per hour bus completes journey in four and half hours. अब देखिए स्पीड कितनी है उसकी बस की फोर्टी किलोमीटर पर आवर, और उसको कंप्लीट करता करती है इसको अपन मिक्स फॉर्म को रैशनल फॉर्म में लेंगे, फोर टू ज़ा एट, एट और एक nine, nine, nine upon two hours में कंप्लीट करती है, यानी साढ़े चार घंटे में। How much time will the return journey take place if the speed increase to forty five. अब देखिए जब हम स्पीड बढ़ाएंगे तो किसी डिस्टेंस को तय करने का टाइम कम होगा, तो it means एक चीज़ बढ़ रही है दूसरी कम हो रही है, तो ये Inverse Variation का केस है। तो इनवर्स में क्या होता है, फोर एक ये, ये वाला रेशियो का मल्टीप्लिकेशन इज इक्वल टू इसका मल्टीप्लाई, तो इसमें हमने फाइंड क्या करना है, टाइम, मीन मान लीजिए एक्स फाइंड करना है, तो हम क्या करेंगे forty multiply by nine point two is equal to forty five into x, क्योंकि this product is equal to this product. तो अब देखिए forty into nine upon two तो ऐसी रहा, अब जो एक्स था इसको फोर्टी फाइव को यहाँ डिवाइड कर देगा। अब हम क्या करेंगे, नाइन के टेबल पे फोर्टी फाइव आता है फाइव पे, अब फाइव के टेबल में फोर्टी आता है एट पे, अब टू के टेबल में एट आता है फोर पे। अब एक्स की वैल्यू कितनी आ गई फोर, तो कितना टाइम लगेगा उसको, फोर आवर्स लगेंगे। अब देखिए यहाँ पे स्पीड बढ़ी चालीस से फोर्टी फाइव हुई, और यहाँ पे साढ़े चार घंटे लग रहे थे तो यहाँ पे चार घंटे लगे। ये चीज़ बढ़ रही है तो ये चीज़ कम हो रही है, तो ये Inverse Variation का केस है। फोर्थ क्वेश्चन है हमारे पास, Disha cycles to her school at an average speed of बारह kilometre per hour and it takes twenty minutes to reach the school. तो देखिए बारह की स्पीड पर जब जाती है वो तो ट्वेंटी मिनट्स में पहुंचती है स्कूल पे। If she wants to reach the school in fifteen minutes, अब वो फिफ्टीन मिनट्स में जाना चाहे तो उसको कितना स्पीड रखनी पड़ेगी। अब देखिए यहाँ पे जो टाइम है वो कम हो रहा है, तो it means उसको स्पीड बढ़ानी पड़ेगी। आप पहले बीस मिनट में पहुंची थी, अब उसको पंद्रह मिनट में पहुंचने के लिए स्पीड बढ़ानी पड़ेगी। तो एक चीज़ बढ़ेगी तो दूसरी कम होगी, तो ये Inverse Variation का केस है। तो इसमें क्या होता है, दिस साइड का इसका इस, इस टर्म का multiplication is equal to this term, तो twelve into twenty is equal to fifteen x, fifteen to x. तो एक्स क्या करेगा, अब जो फिफ्टीन इससे मल्टीप्लाई और इसको डिवाइड कर देगा। अब इसको हम फाइव के टेबल पे फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फोर जा ट्वेंटी। अब थ्री के टेबल में ट्वेल्व आता है फोर पे। अब फोर फोर जा क्या हो गया हमारा सिक्सटीन, तो x is equal to sixteen. अब उसको सिक्सटीन किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे साइकिल चलानी पड़ेगी ताकि वो स्कूल फिफ्टीन मिनट्स में रीच कर जाए। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमारे पास फिफ्थ क्वेश्चन इस शीट का, if fifteen man can repair a road in twenty four days. अब फिफ्टीन मैन है, रोड को रिपेयर करते हैं इन ट्वेंटी फोर डेज में। How long it take nine nine man, nine आदमी इसको कितने टाइम में रिपेयर करेंगे, मान लीजिए एक्स टाइम में वो एक्स डेज में रिपेयर करते हैं। अब देखिए इसमें बंदे बढ़ रहे हैं, फिफ्टीन थे यहाँ पे कम हो रहे हैं। अब देखिए फिफ्टीन आदमी ट्वेंटी फोर डेज में कर रहे हैं। अब उस अब हम अगर आदमी कम कर देंगे तो काम बढ़ जाएगा, टाइम बढ़ जाएगा। तो देखिए ये Inverse Variation का केस है, तो एक चीज़ बढ़ रही है तो दूसरी कम हो रही है। तो इसमें क्या होता है, ये इसका multiplication is equal to this side का मल्टीप्लिकेशन, तो fifteen multiply by twenty four is equal to nine into x. अब फिफ्टीन इंटू ट्वेंटी फोर में एक्स जो है नाइन को डिवाइड कर देगा, क्योंकि ये पहले मल्टीप्लाई करता था। अब नाइन के हम इसमें इसको थ्री पे करें, थ्री थ्री ज़ा नाइन और फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन। अब थ्री पे करेंगे, थ्री के टेबल में एट थ्री ज़ा होता है ट्वेंटी फोर। अब क्या हमारे पास रहा, फाइव इंटू फोर रहा, फाइव इंटू फोर की मल्टीप्लाई कर देंगे, ये आ गया हमारे पास फोर्टी। तो ये नाइन आदमी इस काम को फोर्टी डेज में करेंगे। अब देखिए क्लियर भी हो रहा है, अब आदमी फिफ्टीन से नाइन हो गए, कम हो रहे हैं आदमी, लेकिन टाइम बढ़ रहा है। तो ये Inverse Variation का केस था। नेक्स्ट क्वेश्चन है question six, if thirty goats can graze a field in fifteen days, अगर तीस बकरियां किसी फील्ड को पंद्रह दिन में चर जाती हैं, then how many goats will graze the same field in ten days. अब देखिए पहले फिफ्टीन डेज दे रखे हैं और गोट्स कितनी है हमारे पास थर्टी। अब नेक्स्ट टाइम गोट्स हमने फाइंड करनी है और टाइम कितना दिया है हमें टेन, सेम फील्ड है। अब देखिए तीस बकरियां पंद्रह दिन लगाती हैं, तो अगर उसको जल्दी करना है काम को तो क्या करना है, बकरी बढ़ानी पड़ेगी। अब ये डेज कम हो रहे हैं तो बकरी बढ़ानी पड़ेगी। देखिए पता है अब वही काम दस दिन में करना है तो गॉड्स की संख्या बढ़ानी पड़ेगी। तो अब देखिए ये Inverse Variation का केस है, तो इसमें क्या होता है thirty into fifty is equal to, इसका multiplication is equal to x into ten. तो thirty into fifteen is equal to x into ten. तो थर्टी इंटू फिफ्टीन को डिवाइड कर देंगे टेन से, क्योंकि जो चीज़ एक्स से मल्टीप्लाई होती है दूसरी साइड वो डिवाइड होती है। जीरो पर जीरो कट गई। अब x is equal to fifteen three जा फोर्टी फाइव, तो हमें फोर्टी फाइव गॉड्स चाहिए, goats to graze the same field in ten days. Next question है, एक contractor with a work force of four twenty man, उसके पास चार सौ बीस आदमी कॉन्ट्रैक्टर के पास, ठेकेदार के पास, can complete a work in nine months. अब वो नाइन मंथ में काम करता है कंप्लीट किसी को। How many man can do the same work in seven months. अब सेवन मंथ में करने के लिए, अब देखिए चार सौ बीस आदमी नौ दिन नौ महीनों में काम कर रहे हैं, तो उसको सात महीने में करने के लिए इससे ज़्यादा ही चाहिए बंदे, कम तो नहीं चलेगा। तो हमने ये फाइंड करना है कितना। अब देखिए इसमें काम अगर टाइम कम ले रहा है तो आदमी बढ़ाने पड़ेंगे। तो ये Inverse Variation का केस है। तो इसमें क्या होता है, four twenty into nine is equal to x into seven, इस साइड की multiplication is equal to this side multiplication. तो four twenty multiply by nine is equal to seven x. अब एक्स क्या करेगा, सेवन को डिवाइड कर देगा इस, इस साइड को, कि जो मल्टीप्लाई होता है सेवन एक्स से वो डिवाइड होगा। अब सेवन के टेबल में फोर्टी टू आता है, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू, और ये सिक्सटी आ गया यहाँ पे। अब x की वैल्यू क्या आई, sixty into nine is equal to five forty. तो फाइव फोर्टी मीन पाँच सौ चालीस आदमी सेम वर्क को सात दिन में करेंगे। अब देखिए मंथ कम हो रहे हैं तो आदमी की मैन की जो स्ट्रेंथ है वो बढ़ रही है। तो ये Inverse Variation जैसे आपको पहले कहा था वैसे ही Inverse Variation का सम है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है eighth question, Uday can finish a book in twenty five days. पच्चीस दिन में उदय एक बुक को रीड कर देता है। If he reads eighteen pages daily, अगर अठारह पेज डेली वो पढ़ता है। अब बताइए how many days will he take to finish the book if he reads fifteen days fifty page fifteen pages every day. अब पंद्रह पेज डेली पढ़े तो कितने दिन में करेगा? अब सीधी सी बात है, अठारह दिन पढ़ता था, अठारह पेजेस डेली पढ़ता था तो पच्चीस दिन लेता था। अब अगर वो पेज की पढ़ना कम कर देगा तो उसको जेन्युइन सी बात है टाइम भी ज़्यादा लगेगा। तो अब यहाँ पे पेजेस की पढ़ने की जो उसकी टेंडेंसी वो कम हो रही है तो डेज भी बढ़ रहे हैं। तो एक चीज़ कम हो रही है तो दूसरी बढ़ रही है, तो Inverse Variation है। तो इसमें क्या होता है, eighteen multiply multiply by twenty five is equal to fifteen into x. तो ये क्वेश्चन बन गई हमारे पास eighteen into twenty five is equal to fifteen x. अब एक्स क्या करेगा, एटीन इंटू ट्वेंटी फाइव से डिवाइड कर देगा फिफ्टीन को, क्योंकि जो चीज़ मल्टीप्लाई होती है किसी एक साइड, किसी भी साइड में वो दूसरी साइड पे डिवाइड होती है। अब हम फाइव के टेबल में फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। अब थ्री के टेबल में सिक्स थ्री जा एटीन। अब x is equal to six और फाइव का मल्टीप्लाई कर देंगे, सिक्स फाइव जा इज थर्टी, तो थर्टी डेज लगेंगे उसको कंप्लीट करने में। अब देखिए पता भी लग, पहले ही पता लग रहा था, अब भी पता लग रहा है। अब यहाँ पे पेजेस की जो रीडिंग कैपेसिटी वो कम हो रही है तो यहाँ पे डेज बढ़ रहे हैं, एक चीज़ कम हो रही है तो दूसरी बढ़ रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number nine, a shopkeeper has enough money to buy forty books. अब फोर्टी बुक्स बाय करता है, कॉस्टिंग ईच कॉस्टिंग वन ट्वेंटी, हर की इसकी कॉस्ट है वन ट्वेंटी फाइव। अब देखिए चालीस बुक्स लेगा एक सौ पच्चीस के हिसाब से तो इसका बिल कितना बनेगा, फोर्टी इंटू एक सौ पच्चीस, फोर्टी इंटू एक सौ पच्चीस उसका बिल लगा। अब क्या करते कहते हैं वो, if he gets discount of rupees twenty five, उसको ट्वेंटी फाइव का हर बुक पे डिस्काउंट मिल जाए तो हर बुक कितनी पड़ेगी, पहले वन ट्वेंटी फाइव की थी अब पड़ गई हंड्रेड की। अब कहते हैं कितने बुक्स ले सकता है। अब देखिए पैसे बिल तो उतनी बनेगा। अब एक सौ पच्चीस के हिसाब से चालीस बुक ली थी तो इतने में आई। अब एक्स हंड्रेड के हिसाब से कितनी बुक्स लेगा तो इसका मल्टीप्लिकेशन इसके बराबर ही रहेगा, क्योंकि ये डायरेक्ट सॉरी Inverse Variation है, क्योंकि बुक्स की क्वांटिटी चालीस है। अब देखिए रेट कम हो रहा है तो बुक्स ज़्यादा परचेज कर लेगा उतने पैसे में ही। तो एक्स इंटू हंड्रेड इससे इक्वेट कर दिया इसकी मल्टीप्लिकेशन। आप देखिए फोर्टी इंटू वन ट्वेंटी फाइव को डिवाइड कर देगा हंड्रेड, क्योंकि एक्स से मल्टीप्लाई हो रहा था, इस साइड जाके डिवाइड होगा। जीरो से जीरो कट गई, आगे फाइव टू ज़ा टेन और फाइव के टेबल में फाइव टू ज़ा टेन और फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ा वन ट्वेंटी फाइव। अब देखिए टू फिर फिर फोर को काट देंगे, टू टू ज़ा फोर होता है। अब हमारे पास बचा क्या बैलेंस टू इंटू ट्वेंटी फाइव, तो two into twenty five is equal to fifty. अब वो फिफ्टी बुक्स परचेज कर सकता है। अब देखिए यहाँ पे बुक्स की क्वांटिटी बढ़ गई, तो सिमिलरली उसकी जो कॉस्ट थी वो कम है, तो ये Inverse Variation था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास है, six pumps together empty a tank in twenty eight minutes. छः पंप इकट्ठे चलाने से कोई टैंक को वो ट्वेंटी एट मिनट्स में एम्प्टी करते हैं। How long will it take to empty the tank if the four pumps are working. अगर अब फोर पंप्स चल रहे हैं सेम कैपेसिटी के, अब कितना टाइम लगेगा? अब देखिए छः पंप अगर अट्ठाईस टाइम मिनट में करते हैं तो चार तो उसमें टाइम ज़्यादा लेंगे, तो ये क्वांटिटी कम हो रही है पंप्स की, जो क्वांटिटी कम कर दी तो इससे टाइम बढ़ जाएगा, तो ये Inverse Variation केस है। तो इसमें क्या होता है, इसका multiplication is equal to always this side multiplication. तो six into twenty eight is equal to four x. अब सिक्स इंटू ट्वेंटी एट को डिवाइड कर देंगे फोर से, क्योंकि यहाँ मल्टीप्लाई होता था, यहाँ डिवाइड हो जाएगा। अब फोर का टेबल पढ़ेंगे हम, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, तो x is equal to six into seven equal to forty two. तो फोर्टी टू मिनट्स लेंगे फोर पंप्स सेम टैंक को एम्प्टी करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है question number eleventh, a train moving at a speed of seventy five kilometre. Train की स्पीड है सेवेंटी फाइव किलोमीटर पर आवर, कवर करती है किसी डिस्टेंस को फोर पॉइंट एट आवर्स में। What should be the time speed of the train to cover the same distance in three hours. Three hours में उसको कवर करने के लिए कितनी स्पीड बढ़ानी पड़ेगी? अब देखिए कोई जर्नी वो ट्रेन सेवेंटी फाइव की स्पीड से four point, four point eight hours में करती है, तो उसको अगर थ्री आवर्स में करना है तो उसको स्पीड बढ़ानी पड़ेगी। तो यहाँ पे टाइम कम करना है तो स्पीड बढ़ानी पड़ेगी, तो ये Inverse Variation का केस है। तो इसमें क्या होता है, सेवेंटी फाइव इंटू फोर्टी एट का जो मल्टीप्लिकेशन है that is equal to x into three, जो रेशोज़ का मल्टीप्लिकेशन सेम रहता है। तो seventy five into four point eight is equal to three x, seventy five into forty eight, इसमें से दशमलव निकाल देंगे तो टेन आ गया। अब जो थ्री से मल्टीप्लाई कर रहा था इससे डिवाइड हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, फाइव टू जा टेन, फाइव कम फाइव, फिफ्टीन फाइव ज़ा हो गया सेवेंटी फाइव। अब इसको थ्री पे डिवाइड कर देंगे, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। अब हमारे पास क्या आया, फोर्टी एट इंटू फाइव है, इसकी मल्टीप्लिकेशन करेंगे। अब देखिए टू बचा है, टू को डिवाइड कर देंगे फोर्टी एट से, तो two forty eight twenty four आ गया, क्योंकि इसके नीचे टू था, हमें पता नहीं लगा उस टाइम, ट्वेंटी फोर हो गया। अब x is equal to twenty four into five is equal to one twenty kilometre per hour हमें स्पीड करनी पड़ेगी ट्रेन की to cover the same distance in three hours. Next question है question number twelve, a garrison of one twenty man mean group of one twenty man has provision, mean उसके पास खाने का राशन है फॉर थर्टी डेज। अब कितना का ग्रुप है, वन ट्वेंटी का, उनके पास खाना कितना है थर्टी डेज का। आप at the end of the five days, पाँच दिन बाद मीन्स कितने टाइम बचा हमारे पास, पच्चीस दिन, थर्टी नहीं पच्चीस दिन, क्योंकि पाँच दिन बाद थर्टी डेज का प्रोविज़न था, सौदा था उनके पास खाने का, एक सौ बीस बंदे डेली खाते थे। तो अब पाँच दिन बाद कह रहे हैं कि फाइव मोर मैन ज्वाइंट देम। अब वो बंदों की संख्या कितनी होगी, वन ट्वेंटी प्लस फाइव, यहाँ पे हो गया ये वन ट्वेंटी फाइव, तो एक सौ पच्चीस बंदे हो गए पच्चीसवें दिन बाद। तो तो how many days can sustain on the remaining provision. अब देखिए एक सौ बीस बंदे पच्चीस दिन के लिए खाना पड़ा है। अब एक सौ बीस बंदों का, एक सौ बीस बंदों का पहले तीस दिन का खाना था, पाँच दिन गुजर गए तो एक सौ बीस बंदों का पच्चीस दिन का खाना बच गया। अब इतने में क्या हुआ, पाँच बंदे ऐड हो गए, तो दिन तो पच्चीस रह गए थे, लेकिन हमने पच्चीस तो दिन नहीं रहेंगे क्योंकि बंदे बढ़ गए हैं, तो खाना जल्दी ख़त्म होगा, तो एक्स हमें फाइंड करना है। तो देखिए इसका multiplication is equal to this multiplication, तो one twenty multiply by twenty five is equal to one twenty five into x. तो वन ट्वेंटी इंटू पच्चीस divide by one twenty five is equal to x, और ट्वेंटी फाइव के टेबल में वन ट्वेंटी फाइव आता है फाइव पे, और फाइव के टेबल में वन ट्वेंटी आता है ट्वेंटी फोर पे, तो x is equal to twenty four days. तो चौबीस दिन का राशन रहा है उनके पास, अगर एक सौ पच्चीस दिन, एक सौ पच्चीस आदमी हो जाते हैं। मैं एक बार दोबारा बता दूं, पहले उनके पास एक सौ बीस बंदे थे और थर्टी डेज़ का राशन था, लेकिन पाँच दिन गुजर गए, तो एक पाँच दिन बाद क्या हुआ, पच्चीस दिन का राशन बच गया एक सौ चालीस, एक सौ बीस बंदों के लिए, तो एक सौ बीस का पच्चीस दिन का राशन, और पाँच बंदे ऐड हो गए, अब यहाँ पे एक सौ पच्चीस हो गए, तो अब नंबर ऑफ डेज़ कम हो जाएंगे क्योंकि बंदे बढ़ गए। तो इस हिसाब से ये क्वेश्चन बना के हमने इसको सॉल्व किया, बड़ा ही ईजी था। Thanks for watching the channel.